दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनते ही वह आज किसानों की सम्मान निधि की सत्रहवीं किस्त रिलीज करेंगे। कितने पैसे होंगे और आप कैसे चेक कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में हम आपको सब कुछ बताने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, कंप्लीट देखना और हाँ, वीडियो को लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना और आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर देना। और क्या आपकी सम्मान निधि आई या फिर नहीं आई, कमेंट करके ज़रूर बताना। दोस्तों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की सत्रहवीं किस्त आज किसान भाइयों के खाते में डाल दी जाएगी। प्रधानमंत्री मोदी ने तीसरी बार प्रधानमंत्री पद के शपथ ग्रहण करते ही सबसे पहले pm Kisan योजना से जुड़ी फाइल पर साइन किए थे। प्रधानमंत्री आज यूपी के वाराणसी से किसान भाइयों के खाते में योजना के तहत पैसा हस्तांतरित करेंगे। दोस्तों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना दुनिया के सबसे बड़ी डिप्टी स्कीम में से एक है। इस योजना के तहत देश भर के करोड़ों किसानों को आर्थिक लाभ दिया जाता है। pm Kisan योजना के पैसे को किसान भाई अपनी खेती से जुड़े कार्य में लगा सकते हैं। इस बार योजना के तहत लगभग 9 करोड़ 26 लाख किसानों को आर्थिक सहायता मिलेगी। पीएम नरेंद्र मोदी बीस हजार करोड़ रुपए किसानों के खाते में हस्तांतरित करेंगे। दोस्तों, प्रधानमंत्री सम्मान निधि योजना के तहत सोलहवीं किस्त 18 फरवरी की शाम को जारी की गई थी। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में किसानों को सालाना छह हजार रुपये दिए जाते हैं। पैसे तीन किस्तों में उनके खाते में भेजे जाते हैं। यह योजना किसान की आय बढ़ाने और उनकी आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाने में मदद करती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज किसानों के खातों में दो दो हजार रुपया ट्रांसफर करेंगे। इस योजना का लाभ लेने के लिए ई केवाईसी होना जरूरी है। उन्होंने ई केवाईसी या जिनके आवेदन पत्र में कोई गलती है वह लोग इस योजना से वंचित रह जाएंगे। किसान अपने अकाउंट में रुपए आए या ना आए कैसे चेक कर सकते हैं, चलिए हम आपको बताते हैं। दोस्तों, किसान भाई पहले अपनी आधिकारिक website P M Kisan dot G O V dot in पर जाना है। फिर किसान भाई होम पेज पर संबंधित लिंक पर क्लिक करके अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या आधार नंबर डाले और वहां पर एक कैप्चा होगा, कैप्चा आपको डालना पड़ेगा। जिसके बाद आपको गेट स्टेटस पर क्लिक करना है। फिर स्क्रीन पर किस्त से जुड़ी स्टेटस दिखाई देने लगेगी। दोस्तों, pm Kisan मोबाइल ऐप के माध्यम से किसान अपने भुगतान की स्थिति की जांच कर सकते हैं। ऐप को गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से जाकर डाउनलोड किया जा सकता है। आपको अपना पंजीकरण संख्या या आधार नंबर डालना पड़ेगा, ओटीपी दर्ज करना पड़ेगा, लॉगिन पर क्लिक करके लाभार्थी स्थिति पर क्लिक करके लॉगिन पर क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद लाभार्थी स्थिति पर क्लिक करके स्क्रीन पर भुगतान की स्थिति देख सकेंगे। फिलहाल दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आप चेक नहीं कर पाते हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना, मैं आपको तरीका बता दूंगा। और हाँ, वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।